Hi friends, मैं हूं पारुल। मेरे चैनल घर संसार में आपका स्वागत है। आज मैं आपको apple mithai बनाना बता रही हूं।
वीडियो पसंद आने पे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाने के बाद ऑल का ऑप्शन दबाना ना भूलें।
गैस पे मैंने ये पैन गरम करने के लिए रखा है। इसके अंदर मैं आधा कप ये शक्कर डाल रही हूँ, आधा कप पानी। शक्कर और पानी हमें इसमें दोनों बराबर लेना है। इसे आप चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसकी हमें चाशनी नहीं बनानी है, इसे पूरा अच्छे से मेल्ट करना है। शुगर हमारी अच्छे से मेल्ट हो गई है और इस तरह से इसमें उबाली आने लगी है। गैस को मैंने वापस कम कर दिया। कम गैस में इसमें आपको 2 मिनट तक इसे और अच्छे से उबालना है। मुझे इसे उबालते हुए 2 से 3 मिनट का समय हो चुका है। एक बार हम थोड़ा सा चाशनी को चेक कर लेते हैं। इस तरह से अगर आप ले रहे हैं, बस हमें इसका तार बिल्कुल भी नहीं बनाना है। देखिए अभी थोड़ी सी चिपचिपी कम है, इसे थोड़ा सा हम चिपचिपा ज़्यादा करेंगे। मुझे इसे उबालते हुए 1 मिनट का समय और हो गया। इसे एक बार हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए जिस तरह से इतनी एकदम चिपचिपी नज़र आ रही है। देखिए बस आप देख सकते हैं किस तरह से मेरे हाथों में चिपक रही है। खींचने में थोड़ा सा चिपचिप, इसमें तार हमें बिल्कुल भी नहीं लेना है। छूने पे बिल्कुल आपको शहद की तरह लगेगी। शहद जिस तरह चिपचिपा रहता है उसी तरह से। गैस को अब मैं बंद कर रही हूँ क्योंकि इसे आप मिलाएंगे तो इसमें लम्स आने के चांस रहेंगे, इसलिए आप गैस को बंद करके मिलाइए। मैंने 1 कप मिल्क पाउडर लिया है। इसे आप तुरंत चलाते जाइए। ये देखिए पूरा हमारा मिल्क पाउडर मिल गया है। आधा कप मिल्क पाउडर और टोटल मैंने 1.5 कप मिल्क पाउडर का यूज़ करा है इसमें। गैस बंद रहेगा तो इसे आप आसानी से मिला सकते हैं। इसी के अंदर 2 चम्मच ये मैं नारियल का बूरा डाल रही हूँ, जिसे Desiccated coconut भी कहा जाता है। ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। अगर आपके पास है तो आप डालिए, अगर नहीं है तो इसे स्किप कर सकते हैं। ये देखिए इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं बने हैं, बढ़िया हमारा मिक्स हो गया है। कुछ धागे मैंने केसर के भिगो के रखे थे, 10 से 12 धागे, थोड़ा सा 1 से 1.5 चम्मच दूध के अंदर। गैस को भी मैंने ऑन नहीं करा है, गैस बंद में ही सारी चीज़ें आप मिक्स कर लीजिए। इसी के साथ में मैंने येलो फूड कलर लिया, सिर्फ 2 ही बूंद डालना है।
एक बूंद, 2 बूंद, बस इतना ही हमें कलर डालना है, बहुत ज़्यादा कलर की इसमें ज़रूरत नहीं है। इसे अब आप मिक्स कर लीजिए। ये देखिए इतने में ही केसर से क्या कलर थोड़ा सा लाइट आता है, लेकिन केसर मैंने इसे डाली ताकि इसकी खुशबू जो है काफ़ी बढ़िया है। गैस को अब मैं ऑन कर रही हूँ। गैस को बिल्कुल आपको लो रखना है, गैस को बिल्कुल भी तेज नहीं करना है। आप देख सकते हैं अभी किस तरह से दिख रहा है, एकदम चिपचिपा लग रहा है। थोड़ी देर इसे अगर हम चलाते रहेंगे तो इसका जो चिपचिपापन है वो पूरा ख़त्म हो जाएगा। इसे आपको चलाना कंटिन्यू है, बिल्कुल भी आपको रुकना नहीं है, नहीं तो क्या मिल्क पाउडर नीचे तले में जाके चिपक जाता है। अगर ये चिपक जाए तो इसका कलर जो है वो चेंज भी हो जाएगा और टेस्ट भी इसका ख़राब आएगा। देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आ गया और इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं बने हैं। जो छोटे छोटे से दिख रहे हैं वो इसी तरह से फेंटते हुए पूरे हमारे एक जैसे हो जाएंगे। बस इसे आपको इसी तरह से तले से मिक्स करते हुए चलाना है। मुझे इसे करते हुए 2 मिनट का समय हो गया है। ये देखिए गाढ़ा भी हो गया है, लेकिन अभी ये पेन में चिपक रहा है, मतलब ये पूरी तरह से अभी पका नहीं है, इसमें कच्चापन है, इसीलिए थोड़ा सा अभी चिपक रहा है। इसी के अंदर मैं थोड़ा सा घी डाल रही हूँ। 2 चम्मच घी डालने से इसमें शाइनिंग भी बढ़िया आ जाएगी और टेस्ट भी जो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। बस इसे आप पूरे इसमें आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। बस इसे आपको चलाते ही रहना है, नहीं तो ये चिपक जाएगा। ये देखिए काफ़ी बढ़िया हो जाएगा ये। इसे कम से कम अभी 2 से 3 मिनट का समय और लगेगा। मुझे इसे करते हुए 1 से 1.5 मिनट का समय हो गया। ये देखिए पूरे पेन में ये आसानी से घूम रहा है, बिल्कुल भी चिपक नहीं। एक ये डो के फॉर्म में आ गया, मतलब इस तरह से अगर आपका बनने लग गया तो मतलब इसकी बुनाई भी अच्छे से हो गई है और ये अच्छे से मिक्स हो गया। गैस को अब मैं बंद कर रही हूँ। इसे हम थोड़ा सा प्लेट में निकाल के ठंडा करने के लिए रख देंगे। मैंने इसे इस तरह से प्लेट में निकाल दिया। थोड़ा सा ठंडा करना, लगभग इसे हमें 10 मिनट पूरी तरह से अगर ये ठंडा हो जाएगा तो ये सेट हो जाएगा, इसलिए हमें इसे ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। मैंने इसे लगभग 10 मिनट के करीब ठंडा कर लिया है। इसे हमें पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है। ये देखिए हल्का सा छूने पे आपको थोड़ा ज़्यादा गर्म लगना चाहिए। एक मैंने थोड़ा सा नींबू के साइज़ का बॉल बनाया है, इस तरह से इसे आप गोल कर लीजिए। ये देखिए पूरा ये हमारा एकदम चिकना गोला बनना चाहिए इसका। इसे मैं थोड़ा सा दबा रही हूँ, दबाने के बाद इसे गोल करूँगी तो पूरा हमारा चिकना बन जाएगा। इसमें आपको हाथ में घी या तेल कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। इतना करने के बाद छोटी वाली जो उंगली रहती है इससे आप इसमें थोड़ा सा अंदर तक इसे कर दीजिए, बहुत ज़्यादा गड्ढा नहीं करना है। उसके बाद थोड़ा इसे ऊपर तक का उठाइए।
ये देखिए, जिस तरह से एप्पल का शेप रहता है उसी तरह से ये हमारा बन के तैयार हो गया है। एक पीस और आपको बनाना बता रही हूँ। बहुत ज़्यादा बड़ा अगर आप बनाना चाहते तो बड़ा बना सकते हैं, थोड़ा छोटा बनाना पसंद करते हैं छोटा बना सकते हैं। मैं आपको मीडियम साइज़ का बनाना बता रही हूँ। पहले से मैंने चपटा करा, चपटा करने के बाद दबाते हुए इसके जिस तरह से हम लड्डू बनाते हैं सेम उसी तरह से बनाना है। ये देखिए, इस तरह से चिकना हो जाना चाहिए। बीच बिल्कुल छोटी वाली उंगली से इसे आप थोड़ा सा अंदर तक गड्ढा दबा दीजिए। उसके बाद इसे हम थोड़ा सा ऊपर उठाएंगे। ये देखिए, बिल्कुल सेम हमारा एप्पल बनके तैयार हो गया। इसी तरह से मैं सारे बनाकर तैयार कर लूँगी। सारे एप्पल ये मेरे बनके तैयार हो गए। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इनका शेप आया है। इसी तरह से आप भी बनाएंगे तो एक से दो बनाने में आपको थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। वैसे दिक्कत आने वाली इसमें कोई भी चीज़ नहीं है, आसानी से बन जाता है। एक पीस आप उठाइए, लौंग है, ये लौंग के ऊपर का जो फूल रहता है इसे मैंने निकाल दिया है। ये देखिए, इस टाइप से मैंने निकाल के रखा है। इसे आप इसमें लगा दीजिए, थोड़ा सा अंदर तक दबाते हुए, बीचों बीच सेंटर में इसे मैंने लगाया है। उसके बाद एक कटोरी ले लीजिए, एक कटोरी के ऊपर इसे आप रख दीजिए। बाकी का मैं साइड में कर देती हूँ। मैंने थोड़ा सा ये रेड कलर लिया है, साथ में ये मैंने ब्रश लिया है। ब्रश मेरा साफ और धुला हुआ है, मैंने नया ब्रश लिया है। उसके बाद इनको थोड़ा सा मैंने इस तरह से रफ कर दिया है ताकि थोड़ा सा पुराने टाइप का हो जाए। इस तरह से करने से क्या दांते इसके जो रहेंगे ब्रशेस थोड़ा सा चौड़े हो जाते हैं। ये देखिए, इस टाइप से चौड़े हमें करना है, एकदम चिकना नहीं रखना है। उसके बाद इसे आप इस तरह से पकड़ के हाथ को थोड़ा सा टिका लीजिए, हल्का सा कलर लगाना, बहुत ज़्यादा कलर का यूज़ नहीं करना है। उसके बाद इसे नीचे से लगाते हुए ऊपर करिए, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से, ताकि इसमें ऊपर जो लाइन है वो हमारी रफली बन जाए। ऊपर का पूरा जो हिस्सा रहता है उसे हमें कलर नहीं करना है, थोड़ा सा ही बिल्कुल मैं कलर ले रही हूँ। अगर आपके पास कलर नहीं है तो ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आपकी इच्छा तो आप इसे लगाइए, नहीं इच्छा है तो इसे स्किप कर सकते हैं। देख सकते हैं ऊपर से बिल्कुल मैं इसे हल्का सा ही कर रही हूँ और थोड़ा सा हाथ को आप ऊपर ले जाते हुए रफ कर दीजिए। इसे फिनिशिंग नहीं चाहिए हमें, बस ऊपर से थोड़ा सा लाइन हल्की हल्की हमारी दिखना चाहिए। इसे यहाँ थोड़ा सा हल्का लग रहा है, ये देखिए।
दिख रहा है सेम एप्पल, ये देखिए इस तरह से। इसके अलावा थोड़ी सी मैंने पिस्ता लिए, पिस्ता को थोड़ा सा मैंने रफ मोटा पत्ती के टाइप से जिस तरह शेप आता है उस टाइप से कट कर लिया है। इसे आप इसमें दबाकर रख दीजिए। इसे मैं इस तरह से घुमा कर निकालूंगी, इजीली निकल भी जाएगा हमारा। ये देखिए, इससे ये होगा कटोरी पे रखने से आपके हाथ जो है दूसरा हाथ आपका बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा। आप चाहे तो कटोरी पे रख के कीजिए, फिर सादा भी कर सकते हैं। इसी तरह से मैं दूसरा ले रही हूँ। लौंग का जो ऊपर का हिस्सा रहता है उसे मैंने निकाल दिया है। इसी के ऊपर मैंने इसे बीच में सेंटर में लगाया है। कलर बिल्कुल आपको हल्का सा ही यूज़ करना है, बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है। बस नीचे से लगाते हुए ऊपर जाएंगे तो ऊपर अपने आप हल्की हल्की लाइन आ जाएगी। इसी तरह से मैं बाकी के भी सारे बनाकर तैयार कर लूँगी। देखिए इस टाइप से करने से आसानी से ये हो जाता है और ये स्टेप बिल्कुल इजी है, इसे कोई भी कर सकता है। छोटे बच्चों को भी अगर मतलब 12 से 14 साल का अगर आपका बच्चा है तो उसे भी अगर ये काम देंगे करने के लिए तो वो इजीली इसे कर लेंगे। ये देखिए ये पिस्ता है, पिस्ता को इस तरह से आप पत्ती जिस तरह से रहती है उस टाइप से थोड़ा सा दबाते हुए इसे लगा दीजिए। देखिए कितना सुंदर दिख रहा है हमारा। आप चाहे तो इसे इस तरह से वाइट भी सर्व कर सकते हैं। मैं इसे थोड़ा सा चेंज कर रही हूँ। इसी तरह से मैं सारे पे कलर कर लूँगी। ये देखिए सारे एप्पल मेरे बन के तैयार हो चुके हैं। कितना बढ़िया इनका कलर आया। एक एप्पल मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये देखिए जिस तरह से मार्केट में मिलती है मिठाई, सेम उसी तरह से हमारी ये बन के तैयार हुई है। बिल्कुल कम सामग्री में 3 चीज़ें ही हमने यूज़ करी। कलर ऑप्शनल है, अगर आपके पास रखा है ग्रीन कलर रखा है तो आप जो ग्रीन वाला एप्पल आते हैं मार्केट में उस तरह से इसे बना सकते हैं। ये कितना बढ़िया, एकदम सस्ते में बिल्कुल आसानी से इसे आपको बनाने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, प्लीज़ कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.